हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप? मैं ARVIND ARYA आपका को इंटरनेशनल स्कूल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। हम पढ़ रहे थे ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स में हमने पिछली क्लास में आ, क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था प्रिज्म। अगर आपने ध्यान से डिस्कस किया होगा तो देखो मैं आपको बता दूं, प्रिज्म के बाद जो हमारे टॉपिक आते हैं वो तो scattering of light. Scattering of light आपको नहीं पढ़ना है टॉपिक, मैं बता देता हूँ एक बार कि जो आपके बोर्ड के सिलेबस के अकॉर्डिंग नेक्स्ट टॉपिक जो आएगा वो आएगा स्कैटरिंग, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो अगर आप स्कैटरिंग ऑफ लाइट की बात करते हैं तो ये टॉपिक आपको नहीं पढ़ना है। फिर स्कैटरिंग में एक साइंटिस्ट आए थे रिले, तो आप बात कर रहे हैं रिले स्कैटरिंग की, ये भी टॉपिक नहीं पढ़ना है। फिर एप्लीकेशन ऑफ स्कैटरिंग आएगा, एप्लीकेशन ऑफ स्कैटरिंग, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। एप्लीकेशन ऑफ स्कैटरिंग में आप पढ़ेंगे blue colour of sky, white colour of cloud, why danger signal are made red etcetera, ये सारे टॉपिक आएंगे, तो ये भी आपको यहाँ डिस्कस नहीं करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट देन इसके बाद हम चलते हैं रेनबो पे, तो आपको रेनबो भी डिस्कस नहीं करना है। इसके दो टाइप होते हैं, primary and secondary, primary rainbow और सेकेंडरी रेनबो, ये भी आपको दोनों डिस्कस नहीं करने हैं। फिर इसके बाद अगर हम आगे देखते हैं तो आपका आता है next topic human eye. Human eye, human eye topic भी आपको नहीं पढ़ना है, है ना। ह्यूमन आई इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं ह्यूमन आई के। फिर eye defect and their correction, next topic है क्या, eye defect and their, eye defect and their correction, ये भी टॉपिक आपको डिस्कस नहीं करना है। Eye defect and their correction ये भी आपको डिस्कस नहीं करना है। समझ पा रहे हैं आप बात को? बट जो ह्यूमन आई है इसमें कुछ दो तीन पॉइंट्स हैं, जैसे आपको बता दूं नियर पॉइंट, फार पॉइंट, ये पता होना चाहिए आपको। मैं अगर बात करूं कि नियर पॉइंट क्या होगा, so near point the point, या ऐसे भी कह सकते हैं the minimum distance from the human eye up to which an observer can observe the body, ठीक है, या the minimum distance from which we can see an object very clearly is called near point. It is also called least distance of distinct vision and the value of least distance of distinct vision is 25 centimeter. आप समझ पा रहे हैं कितनी वैल्यू होगी least distance of distinct vision की? 25 सेंटीमीटर होगी। कितनी होगी? 25 सेंटीमीटर, ठीक है। एक और टर्म आता है इसमें क्या, नियर पॉइंट के बाद आता है आपका क्या, फार पॉइंट।
अगर हम फार पॉइंट की बात करें कि फार पॉइंट क्या होगा, तो the maximum distance from the human eye, क्या बताया, maximum distance from the human eye up to which we can observe a body is called as far point, and the value of far point is infinity. Far point की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, इन्फिनिटी होगी, अनंत होगी। इतनी बात आप समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो आगे हमको इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करना है, जो आपके सिलेबस में है, ये मैंने आपको बताया, ये बोर्ड के सिलेबस में है नहीं ये सारा। इसके बाद नेक्स्ट जो आपको डिस्कस करना है वो करना है microscope. क्या है topic? Microscope. So what do you mean by the microscope? अगर हम microscope की बात करते हैं कि microscope क्या होगा, सो देखिए, a device due to which we can see an object very clearly in magnified form. ठीक है, microscope is a device from which we can observe a very very small object और we can observe a tiny object in magnified form. जो स्मॉल ऑब्जेक्ट है, जो टीनी ऑब्जेक्ट है, टाइनी ऑब्जेक्ट है, उसको कैसे फॉर्म में देख पाएंगे हम? मैग्नीफाइड फॉर्म में देख पाएंगे। This is called as microscope. ठीक है, मतलब it increase the magnifying power और it increases the, it increases the visible angle, it increases the what? Visible angle. ये क्या करता है? visible angle को इंक्रीज कर देता है, तो simply it increases the visible angle. ठीक है, तो अगर हम डिस्कस करें आगे कि what do you mean by the visible angle, ये visible angle क्या होता है? Visible angle, so we can say that the angle subtended by object on the human eye. जैसे आपको पता होगा जब भी हम कोई ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो उसकी जो इमेज है वो हमारे रेटिना पे फॉर्म होती है। रेटिना में दो पॉइंट होते हैं, एक होता है येलो स्पॉट, एक होता है ब्लाइंड स्पॉट। तो जो येलो स्पॉट होता है ये सेंसिटिव होता है लाइट के लिए, it is sensitive for the light, but blind spot will not sensitive for light. ठीक है, तो आप हम अगर येलो स्पॉट की बात करते हैं तो yellow spot become sensitive for the light. अब अगर आपका येलो स्पॉट तो visible angle क्या होगा? The angle subtended by an object on the eye is called visible angle. जैसे हम कोई भी ऑब्जेक्ट, जैसे, आ, हम स्टार्स को देखें तो वो छोटे दिखाई देते हैं, लेकिन अगर हम स्टार्स की जगह हम सन को देखें तो वो बड़ा दिखाई देता है। बट अगर आपने ठीक से पढ़ा हुआ है तो आपको पता होगा कि जो जो सन है वो क्या करता है, आ, पास में हमारे, इसलिए हमारे आई पर ज़्यादा बड़ा visible angle बनाता है। और स्टार्स वैसे सन से क्या होते हैं, साइज में बड़े होते हैं, लेकिन वो visible angle स्मॉल बनाते हैं, इसलिए वो छोटे दिखाई देते हैं। तो visible angle is simply angle subtended by object on human eye. The angle subtended by an object, angle subtended by an object on the human eye is called as what? Visible angle. Next अगर हम आगे डिस्कस करते हैं तो हम बात करते हैं मैग्नीफाइंग पावर की। Magnifying power, magnifying power. So when we see an object, तो मैग्नीफाइंग पावर को डिफाइन करें कि ये मैग्नीफाइंग पावर क्या होती है। तो when we see an object then the angle subtended by image on the eye to the angle subtended by object on the eye. क्या बताया? When we see an object then the angle subtended by image on the eye, क्या बताएंगे? Angle subtended, subtended by angle subtended by image to the angle subtended by object, angle subtended by angle subtended by object, ठीक है, is called what? Magnifying power. So angle subtended by image is beta and angle subtended by object is alpha. तो ये मैग्नीफाइंग पावर क्या बनेगी? M equal to tan beta upon tan alpha. आगे अगर हम डिस्कस करें तो हम क्या कहेंगे? If angle is small, if angle is small, if angle is small, अगर एंगल आपका स्मॉल है then we can say that कि जो tan beta, uh, sorry tan theta है, tan theta is nearly equal to what? Theta. Tan theta is nearly equal to theta. और अगर tan theta theta के इक्वल हो जाएगा तो ये जाएगा tan beta upon tan alpha, tan beta upon tan alpha. This is called as what? Magnifying power. Sorry, sorry, ये एंगल स्मॉल है तो बीटा बाय अल्फा बन जाएगा। क्या बन जाएगा? Simply beta by alpha, m equal to beta by alpha for small angle. ठीक है, तो ये बेसिक सी बात हो गई microscope में। Now microscope can be classified into two manner, दो तरह से डिवाइड कर सकते हैं आप microscope को। कौन कौन से दो पार्ट होते हैं तो देखते हैं। Microscope can be divided into two categories. First one is simple microscope, and second one is what? Compound microscope. Microscope categorize into two form, first one is simple and second one is compound microscope. ठीक है, आगे डिस्कस करते हैं हम। तो ये है हमारा simple microscope. तो what do you mean by the simple microscope? So a mic, uh, a convex lens of less focal length, a convex lens of what? Less focal length is called simple microscope और मैग्नीफायर। क्या बताया? A convex lens of less focal length, convex lens having less focal length is called what? Simple microscope और it is called as magnifier. ठीक है, प्रिंसिपल की बात करें कि इसका प्रिंसिपल क्या होगा। Principle, sorry, principle of simple microscope is that, principle की बात करें कि इसका प्रिंसिपल क्या होगा simple microscope का। So principle of simple microscope is that कि whenever an object is placed in between optical centre and focus, whenever an object is placed in between optical center and focus of convex lens, then its magnified image is formed on the same side of the object. ठीक है, क्या बताया कि जब कोई ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में है तो उसकी मैग्नीफाइड इमेज फॉर्म्ड होगी on the side of object, object की तरफ ही बन जाएगी। ठीक है, तो this is the principle. Working की बात करते हैं तो in the absence of convex lens the visible angle working. So in the absence of convex lens, in the absence of convex lens, the visible angle subtended by object on the eye become small, hence the object is not clearly visible. इसके कारण जो ऑब्जेक्ट है वो हमको ठीक से दिखाई नहीं देता, क्लियरली विजिबल नहीं होता है। ठीक है, but whenever an object is placed in front of convex lens, then the angle subtended by object on the human eye increases. ठीक है, angle, visible angle become increases, so object is clearly visible. अब देखिए ये सेम लाइन पर बनेगा, ये एंगल जो सब्सटेंड करेगा, ये ऑब्जेक्ट और इमेज जो दोनों एंगल सब्सटेंड करेंगे वो सेम होगा, क्योंकि एक ही लाइन के अलोंग हो रहा है, एक ही लाइन के अलोंग हो रहा है। तो ऑब्जेक्ट को मैंने अलग से इधर दिखा दिया। When object is at least distance of distinct vision, object क्या है, least distance of distinct vision पर है, और ऑब्जेक्ट की हाइट क्या है, एच है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक राइट एंगल ट्राइंगल का यूज किया। ठीक है, किसका यूज किया, राइट एंगल ट्राइंगल। तो हमने लिया in Right angle triangle, in right angle triangle O B A, इसकी बात करें तो हम लिखेंगे tan alpha is equal to perpendicular upon base, तो परपेंडिकुलर एच हो जाएगा, बेस एच डी, डी हो जाएगा। ये हो गई इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। फिर अगेन हमने एक और राइट एंगल ट्राइंगल लिया, in right angle triangle, in right angle triangle कौन सा राइट एंगल ट्राइंगल यूज कर रहे हैं, O B A, O B A. इस राइट एंगल ट्राइंगल की बात करें तो यह जाएगा tan beta is equal to perpendicular, तो बीटा परपेंडिकुलर क्या हो गया H divided by base, base क्या हो गया यू। और हम ऐसे भी कह सकते हैं इस बात को, क्या सिंपली हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, H dash height of image upon V, ये सेकंड इक्वेशन हो गई, ठीक है। फिर देखें magnifying power of lens, magnification of, magnification of simple microscope, magnification of simple microscope. तो simple microscope का magnification की हम अगर बात करते हैं तो ये क्या बनेगा, m is equal to tan beta divided by tan alpha, tan beta divided by what, tan alpha. So m is equal to tan beta क्या है आपके पास में, tan beta है h upon u whole divided by tan alpha, tan alpha क्या है h अपॉन डी। इसको आप सॉल्व करें तो क्या बनेगा, तो ये बना h upon u multiplied by d upon h, ठीक है। क्या होगा आगे, तो आपका ये h से ये वाला h कैंसिल हो जाएगा, मतलब मैग्नीफाइंग पावर हो गई d अपॉन यू, क्या हो गई d अपॉन यू। ये समझ पा रहे हैं आप बात को, ठीक है। फिर इसमें दो कंडीशंस होती हैं, क्या दो कंडीशंस हैं समझें। First condition is that when, पहली कंडीशन क्या है, when image is formed at, when image is formed at, when image is formed at least distance of distinct vision, least distance of, when image is formed at least distance of distinct vision, distinct Least distance of distinct vision, ठीक है, क्या बताया, when image is formed at least distance of distinct vision, मतलब v की वैल्यू माइनस डी लिखेंगे, u की वैल्यू माइनस यू लिखेंगे। क्यों लिखेंगे, क्योंकि दोनों इस इधर बनेंगे। देन बाय लेंस फॉर्मूला, यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय लेंस फॉर्मूला। तो लेंस फॉर्मूला से आप यहाँ पे क्या कह सकते हैं, one upon F is equal to one upon U plus one one upon V minus one upon U. V को माइनस डी लिखेंगे, यू को माइनस यू लिखेंगे, माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, तो one upon U minus one upon D. Solve किया, डी से मल्टीप्लाई कर दिया दोनों तरफ, तो डी अपॉन एफ बराबर minus D upon D plus D upon U. D से डी कैंसिल हो गया, minus one equal to D upon U, minus one को इधर लाए तो one plus D upon F equal to D upon U. अभी हमने पढ़ा ये मैग्नीफाइंग पावर होती है, तो M equal to one plus D upon F आ जाएगा। सेकेंड कंडीशन की इसमें बात कर लेते हैं, तो सेकेंड कंडीशन क्या है, when image is formed at infinity, when image is formed at formed at infinity, that is v equal to infinity आ जाएगा। यहाँ पे v की वैल्यू वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो हो जाएगा और u को माइनस यू लिखोगे तो वन अपॉन प्लस यू, मतलब one upon F equal to one upon U, D से मल्टीप्लाई कर दो, फाइनल आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो आप इतना पढ़ के आइएगा, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं। Thank you.